हेलो मेरे प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया सब। उम्मीद है मेरे प्यारे रसगुल्ले एकदम मजे में होंगे और तैयारी भी बेहतर चल रही होगी। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम हिंदी के क्वेश्चन पेपर को देखने वाले हैं कि बोर्ड एग्जाम 2025 के अंदर आपका हिंदी का क्वेश्चन पेपर कैसा होगा। और बहुत सारे बच्चे भी उलझे हुए हैं कि कमेंट रेगुलर कर रहे हैं कि सर क्या 20 नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आएगा। देखिए भैया, ऐसा कुछ भी अभी ऑफिशियली नहीं है और आएगा भी नहीं अब, क्योंकि अब वक्त ही कितना है आपके एग्जाम में। और ये आपके अगर हम बात करें सिलेबस का तो वो तो अप्रैल और मई में ही निकाल दिया, तो भाई उसी के अकॉर्डिंग पढ़ना है ना। फालतू का क्यों आप लोग परेशान हो रहे होगे कि 20 नंबर का बहुविकल्पी आएगा। अरे वो हाई स्कूल के लिए है, इंटरमीडिएट वालों के लिए नहीं। तो टेंशन मत पालिए बच्चों, होगा तो देखा जाएगा, बट अभी ऐसा कुछ भी नहीं है। यानी जैसा आपका पेपर चलता आ रहा है सेम उसी तरीके से आपका पेपर 2025 में होगा, यानी जैसा क्वेश्चन पेपर आज हम देखने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं हिंदी के क्वेश्चन पेपर को, और बड़े ही सिंपल तरीके से सारे टॉपिक आपको एकदम क्लियर हो जाएगा कि भाई कितने क्वेश्चन होंगे, क्या-क्या कुछ होगा, कौन क्वेश्चन कितने नंबर का होगा, ठीक एक आइडिया लग जाएगा। तो ये सामान्य हिंदी है, 2024 का आया हुआ पेपर, और इसका भाई पूर्णांक कितना होगा 100। और हिंदी स्कोरिंग सब्जेक्ट है, हम पहले ही बताते चले आए हैं, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं डायरेक्टली बिना समय गंवाए। तो खंड का, खंड का के अंतर्गत ध्यान देना बच्चों, वन का का होगा, खा होगा, गा, ऐसे करके यानी 5 क्वेश्चन होंगे आपके जो काव्य साहित्य होते हैं, यानी पहले गद्य होगा फिर काव्य, दोनों रहते हैं। तो पांच पांच यानी 10 नंबर के जो क्वेश्चन होंगे बच्चों ऑब्जेक्टिव होंगे, यानी बहुविकल्पी प्रश्न, ठीक है। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी गद्य की प्रथम पुस्तक किसे माना था। आपके विकल्प हैं नासिकेतोपाख्यान को, चंद छंद वर्णन की महिमा, या फिर भाषा योग वशिष्ठ को, या फिर सुख सागर को। देखिए अगर यहां पर भैया अगर आपका हम बात कर लें कि इसमें चंद बरदाई की रचना रचना होती पृथ्वीराज रासो, तो कहीं ना कहीं उसको हम कर देते, लेकिन अगर वो चीज नहीं है तो हम इसको नासिकेतोपाख्यान की तरफ जाएंगे, ठीक है, ये चीज है। अगला क्वेश्चन दूसरा है कि गुलाब राय की जो रचना है मेरी असफलताएं, कह रहा है किस विधा की रचना है, यानी कौन सी विधा है। विकल्प है आपके उपन्यास, या फिर बच्चों नाटक, या फिर कह रहा है निबंध, या फिर कहानी। तो किस विधा की रचना है ये पूछ रहा है। तो भैया इनमें से कोई नहीं होगा बच्चों, ये क्वेश्चन थोड़ा सही था बट इसके ऑप्शन गलत आ गए थे। तो 2024 के अंदर हालांकि सभी बच्चों को इसके नंबर जरूर मिले हैं। तो इसमें हो जाएगा भाई ये किस विधा की रचना है, तो ये विधा है इनकी आत्मकथा। कौन सी भैया? इनकी ऑटोबायोग्राफी है, आत्मकथा है। तो इसमें कोई भी ऑप्शन आपका आत्मकथा वाला नहीं है, तो याद रखना, ना तो उपन्यास है, ना तो नाटक है, ना तो निबंध और ना ही कहानी। ये क्या है? आत्मकथा है। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। देखिए इसी टाइप का क्वेश्चन आएगा, याद रखना। नेक्स्ट है कि ब्राह्मण पत्रिका के संपादक। देखिए हमने पत्रिका वाला बताया है भैया कि कौन सा मतलब प्रथम नाटक है, कौन प्रथम कहानी है, प्रथम मौलिक उपन्यास क्या है, तो सब कुछ बताया था। उसमें जितने आपके महत्वपूर्ण संपादक हैं, मतलब पत्रिकाएं हैं, उनके संपादन और साथ ही किस जगह पर यह चीज किया था, तो सब कुछ बताया था। ठीक है, तो ब्राह्मण पत्रिका के संपादक कौन है? बालकृष्ण भट्ट, धर्मवीर भारती या फिर कमलेश्वर या फिर प्रताप नारायण मिश्र जी। तो ब्राह्मण पत्रिका प्रताप नारायण मिश्र जी की रचना है, यानी इन्हीं की क्या है, ये पत्रिका है। अगला है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास कौन सा है? ठीक, त्यागपत्र या फिर कह रहा है रंगभूमि या पुनर्नवा या फिर तट की खोज। तो भैया ध्यान देना, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जो उपन्यास है वो कौन सा है? पुनर्नवा। ठीक है, पुनर्नवा इनका क्या है? उपन्यास है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर की रचना कौन सी है? विचार प्रवाह, माटी हो गई सोना, या फिर परख, या फिर गहरा साहित्य और समाज। तो याद रखना बच्चों, ये माटी हो गई सोना ये प्रभाकर जी की रचना है। क्लियर? देख रहे हैं ना क्वेश्चन कितना मजेदार पूछा था। अब आ गए हम सेकंड, सेकंड में, सेकंड बोले तो अब भैया आपका हमने बताया ना कि गद्य का भी आएगा पद्य का भी आएगा, तो गद्य हो गया, पद्य की बात करते हैं। तो दूसरे का क्या कह रहा कि भारतेंदु युगीन कवि कौन से हैं? प्रेम घन या फिर महादेवी वर्मा या फिर भवानी प्रसाद मिश्र या फिर नरेंद्र शर्मा। तो प्रेम घन, बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन, पूरा इनका नाम है बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन। भाई ये क्या है? भारतेंदु युग युगीन कवि है, यानी भारतेंदु युगी युग के कवि हैं। अगला है कि हुंकार काव्य के रचना कौन है? तो भाई रेणुका, हुंकार ये सब किसकी रचना है? विकल्प है पंत जी हैं या फिर सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय या फिर रामधारी सिंह दिनकर या फिर मुक्तिबोध। तो हुंकार जो रचना है बच्चों ये रामधारी सिंह दिनकर जी की रचना है। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है भैया कि प्रयोगवादी काव्य धारा के प्रमुख कवि कौन है? ठीक, विकल्प है केदारनाथ अग्रवाल, त्रिलोचन, नागार्जुन, शमशेर बहादुर सिंह। देखिए है, लेकिन सबसे प्रमुख कवि की बात कर रहा है तो प्रयोगवादी काव्य धारा के सबसे प्रमुख कवि कौन है? शमशेर बहादुर जी हैं। ठीक है, शमशेर बहादुर सिंह जी हैं। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं, कह रहा है अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन को थोड़ा ऊपर कर लेते हैं। कह रहा है कि तीसरा तार, मतलब तीसरा जो तार सप्तक है उसका प्रकाशन वर्ष कब है? ठीक है, तीसरे की बात कर रहा है, विकल्प है उन्नीस सौ उनसठ या फिर उन्नीस सौ उनहत्तर या फिर कह रहा है कि उन्नीस सौ इक्यावन या फिर उन्नीस सौ इकतालीस। तो भैया ये क्या है? उन्नीस सौ उनसठ। ठीक, तीसरा। अगर हम प्रथम की बात करें बच्चों, याद रखना प्रथम की बात करें भैया तो उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी है। ठीक है, अगर हम द्वितीय की बात करें भैया तो द्वितीय क्या है? ये है उन्नीस सौ इक्यावन है। और तृतीय तो यहां पर दिया ही है, तो तृतीय कौन सा है रसगुल्लों? उन्नीस सौ उनसठ है। तो याद रखना प्रथम, द्वितीय और तृतीय। ठीक, अगला कह रहा है कि पल्लव से उत्कृत कविता, मतलब उद्धृत कविता जो है परिवर्तन के रचयिता कौन है? ठीक, तो भाई पल्लव ये गुंजन किसकी रचना है सब? महादेवी वर्मा, सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला या फिर जयशंकर। तो पल्लव ये किसकी है भैया? तो ये बताइएगा, इस ये क्वेश्चन आपके लिए है, आपको कमेंट करना है, ठीक है ना। हम आपको हिंट भी दे दे रहे हैं कि भाई या तो तीसरा होगा या दूसरा, लेकिन अब आपको कमेंट करना है कि जो पल्लव है, ठीक, या फिर हम कह रहे हैं परिवर्तन, ये किसकी रचना है? कमेंट जरूर करिएगा सभी लोग, देखते हैं किसका आंसर सही होगा। ठीक है, चलिए, क्योंकि आज कुछ आपके लिए भी तो छूटना चाहिए। अब देखिए बच्चों, जो तीसरा क्वेश्चन आएगा ना भैया, तीसरे क्वेश्चन में क्या होगा रसगुल्लों, याद रखना, जो तीसरा क्वेश्चन होगा भाई, एक मिनट, ये जो तीसरा क्वेश्चन होगा ये गद्यांश होगा आपके हिंदी के टेक्स्ट बुक यानी जो गद्य साहित्य होगा उसके अंतर्गत से। तो ये एक दिया है, ठीक, और ये इतना आसान होता है, इतना आसान होता है ना कि आप इसको चुटकियों में करोगे। और इसमें खास बात यह है कि भाई आपको पूरे दस नंबर दे करके जाएगा भाई। तो यहां पर एक दिया है कि निम्नलिखित, मतलब दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो ये आपका एक गद्यांश दे दिया है, ठीक है, कि अशोक को जो सम्मान कालिदास से मिला वह अपूर्व था। फिर सुंदरियों के कह रहा है कि आ कहां गया भाई, हाँ, असिंज मतलब असिंजनकारी कह रहा है कि नुपुर वाले चरणों के मृदु आघात से वह फूलता था, कोमल कपोलों पर कह रहा कर्णा वतंस के रूप में झूलता था और चंचल नील अलकों की अचंचल शोभा को कह रहा सौ गुना बढ़ा देता था। वह महादेव के मन में शोक पैदा करता था, मर्यादा पुरुषोत्तम के चित्त में सीता का भ्रम पैदा करता था और कह रहा है कि मनोजमा देवता के एक इशारे पर कंधे पर से ही फूट उठता था। तो एक चीज ध्यान देना, जब भी यहां पर आपको देखिए पहले ही अशोक है तो अशोक के फूल चैप्टर है ना भैया, अशोक के फूल, जो अशोक के फूल चैप्टर है, ठीक, हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित ये अशोक के फूल चैप्टर से है। अब देखिएगा प्रश्नों का उत्तर इतना आसान हो जाएगा, फटाक से आप खुद लगाएंगे। देखिए कह रहा है, पहला है कि उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखे, वही कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक सामान्य हिंदी के अशोक के फूल नामक पाठ से उद्धृत है, अवतरित है। इसके लेखक कौन है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं। फिर रेखांकित अंश की व्याख्या कर देना है, मतलब ये जो भाई जिसमें लाइन है, ठीक, ये जिसमें लाइन खींचा गया है जहां तक, इसको अपने शब्दों में लिख देना है। अगला कह रहा कि संस्कृत के किस कवि ने अशोक को सम्मानित किया है, तो भैया कहने की जरूरत ही नहीं है, तो देखिए यहां पर सीधा सीधा बोल दिया गया है, ठीक है। आगे देखिएगा, आगे क्या कह रहा है कि अशोक पर फूल आने के संबंध में लेखक ने क्या विचार दिया है, तो आप इसमें पूरा पढ़ेंगे ना कि भाई क्या मतलब कह रहा है कि क्या विचार दिया है, तो सब कुछ यहां पर देखेंगे क्या कुछ हो रहा है, ठीक है। यहां पर यहां पर ये देखिएगा सब कुछ जो लिखा है पूरा का पूरा वही तो है, ठीक है। तो इसको अपने से बनाकर आप नहीं लिख सकते हैं, पूरा का पूरा इसी में से उत्तर रहता है, इसलिए आसान होता है, ठीक। फिर आगे कह रहा है कि असिंग, देखिए असिंग जन मतलब असिंगजनकारी तथा कह रहा कर्णा वतंस के अर्थ लिखना है आपको, ठीक है। तो इनके अर्थ लिख देना है। तो इस तरीके का क्या होता है आपका गद्य होगा, और अथवा में करके एक और देगा, ठीक, आर करके यानी अथवा में आपका एक देगा, तो दोनों में कोई एक करना है, तो ये तो आप कर ही सकते हैं, ठीक। अब उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर चार होगा, याद रखना ये पद्य से होगा। जैसे गद्य और पद्य में बहुविकल्पी प्रश्न आते हैं बच्चों, उसी तरह से आपके गद्य और पद्य के ये गद्यांश और पद्यांश भी होंगे, तो ये भी भैया दस नंबर का होगा। कहेगा निम्नलिखित पद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देना है कि मेरी मेरे प्यारे नौ जलद से कंज से नेत्र वाले, जाके आए न मधुबन से और न भेजा संदेशा, मैं रो रो के प्रिय विरह में से बावली हो रही हूँ और जाके मेरी सब दुख कथा श्याम को तू सुना दे। तो मतलब ऐसा दिया गया है, ठीक। पवन दूतिका, पवन दूतिका चैप्टर से अगर आपने पढ़ा होगा तो इतना तो पता चल गया होगा, ठीक है, कि मेरे प्यारे नौ जलद से, कि जो मेरे प्रीतम है यानी प्रभु श्री कृष्ण है, वो नवीन बादल यानी नौ जलद, नवीन मेघवर्ण वाले और कंज नेत्र वाले यानी कमल के जैसे नेत्र वाले हैं, ठीक। कह रहा है कि जाके आए न मधुबन से, जब से वो क्या है यहां से गए, अर्थात जब से वृंदावन छोड़कर मथुरा गए हैं तब से ना तो लौटे हैं, ना भेजा संदेशा और ना तो संदेशा, यानी चिट्ठी ना कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश जहां प्रभु चले गए, ठीक। तो यही चीज कह रहा है कि मैं ना तो कोई संदेशा, मतलब ना तो लौट कर आए ना तो कोई संदेशा भेजा। आगे कह रहा है कि मैं रो रो के प्रिय विरह में बावली हो रही हैं, कि यहां पे पवन से कहती हैं हे पवन, क्योंकि उनको दूत बनाकर भेजती हैं, हे पवन मैं प्रियतम यानी प्रभु श्री कृष्ण के प्रेम विरह में रो रो करके मैं क्या हो गई हूं, बावली यानी पागल होती जा रही हूं।
और जाके मेरी सब दुख कथा श्याम को तू सुना दे कि हे पवन तू यहाँ से जा और मेरी सारी ये दुख भरी जो कहानी है वो प्रभु श्री कृष्ण को तुम क्या कर देना, सुना देना। तो इस तरीके से है। अब आपको करना क्या है भाई, देखिए आपको आंसर मिलता चला जाएगा। संदर्भ लिखना है तो वही चीज लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक सामान्य हिंदी के पवन दूतिका नामक पाठ से अवतरित है या लिया गया है, और इसके जो कवि हैं वो कौन है, हरिऔध जी। ठीक, अयोध्या मतलब अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध हैं। ठीक, तो हरिऔध जी हो गए। अब उसके बाद कह रहा है कि पवन दूतिका द्वारा किसने किसको संदेशा भेजा, तो बता ही सकते हैं ना भाई किसने, तो राधिका जी ने। ठीक है, राधिका जी ने। भाई कह रहा किसने भेजा, तो भैया किसने भेजा था, राधिका जी ने। ठीक, और किसको भेजा था, प्रभु श्री कृष्ण जी को। ठीक, यही तो कह रहा कि आ, किसने किसको संदेश भेजा है पवन दूतिका द्वारा, तो राधिका जी ने प्रभु श्री कृष्ण को संदेश भेजा है। बस रेखांकित अंश की व्याख्या करना है तो रेखांकित अंश में क्या था बच्चों, जरा देख लेते हैं। तो रेखांकित अंश में यही था कि मेरे प्यारे नवजलद से, ठीक, यानी आप लिखेंगे कि राधिका जी पवन से कहती हैं कि मेरे जो प्रियतम है यानी प्रभु श्री कृष्ण हैं वो नवजलद यानी नवीन बादलों जैसे और कमल जैसी आंखों वाले हैं। ठीक, यानी उनकी सुंदरता के बारे में बता रही हैं। तो हो गया। आगे कह रहा है कि प्रस्तुत पद्यांश में श्री कृष्ण के सौंदर्य का वर्णन किस प्रकार किया गया है, तो वही तो बताया ना कि जो उनका शरीर है, उनका काया है, वो मेघ यानी बादल के समान नीला है और उनकी जो आंखें हैं वो कमल की जैसे हैं। ठीक है ना, तो ये हो गया, आप लिख देंगे। अगला कह रहा है कि प्रस्तुत पद्यांश में प्रयुक्त रस और उसका स्थायी भाव, तो भाई रस कौन सा है, क्योंकि मैं रो रो कर प्रिय विरह में बावरी हो रही हूं, तो भैया रस कौन सा हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे वियोग श्रृंगार है। श्रृंगार तो है लेकिन वियोग श्रृंगार है, याद रखना ये चीज, वियोग श्रृंगार रस है और इसका स्थायी भाव क्या हो जाता है, रति। ठीक, रति यानी प्रेम, तो ये अस्थाई भाव हो जाता है। तो मतलब ऐसे आप खत्म हो गया पूरा ये। अथवा में कह रहा है कि मैं नीर भरी दुख की बदली स्पंदन में चिर निस्पंद बसा क्रंदन में आहत विश्व हसा नयनों में दीपक से जलते पलकों में निर्झरणी मछली, तो ऐसा मतलब दे दिया गया है। अगर इसको आप देखेंगे तो भैया ये आपका गीत से लिया गया है। ठीक, किसके मतलब किसने रचा, तो ये क्या कहते हैं महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा ये कवित्री है भैया। ठीक, महादेवी वर्मा के द्वारा ये अपने ऊपर क्या मुसीबतें हैं, कौन सा दुख है, उसके बारे में एक्सप्लेन कर रही हैं। तो आप अथवा में दिया गया है तो मान लेते हैं जिसे ऊपर वाला नहीं पता तो नीचे वाला कर लीजिए, नीचे का नहीं पता ऊपर कर लीजिए, तो ये आपके ऊपर है भाई, आपको करना है। तो सेम उसी तरह का इसमें भी प्रश्न दिए गए हैं। ठीक है, अब देखिए जो पांचवें में होगा भैया, हो सकता है सही से हाईलाइट ना हो, बट पांचवें के काम में होगा बच्चों इसमें ये पांच नंबर का होगा, किससे होगा? तो ये आपके गद्य जो बुक है यानी गद्य साहित्य है उनमें से कहेगा किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी कृतियां लिखना है। अधिकतम शब्द सीमा अस्सी, यानी आपको क्या करना है, अस्सी शब्दों में मैक्सिमम निपटा देना है। हरिशंकर परसाई, प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी या हजारी प्रसाद द्विवेदी, किसी एक का लिखना है। आपको हम बताएंगे कैसे लिखते हैं, don't worry, ठीक है, जल्दी वीडियो आएगी। तो ये इसमें से हो जाएगा। अब इसी तरह खा वाले, तो भाई पद्य में से भी तो होगा ना, काव्य वाले से भी होगा, तो इसमें किसी एक कवि का भी साहित्यिक परिचय हुए कृतियां लिखना है, ये भी शब्द सीमा अस्सी शब्दों में निपटाना है, ज्यादा नहीं लिखना। किसी एक का या मैथिली शरण गुप्त लिख दीजिए या दिनकर जी का या फिर अज्ञेय जी का, ठीक है। तो ये आपका साहित्यिक परिचय हो जाता है। अब जो आपका छठा क्वेश्चन होगा, छठा क्वेश्चन होता है भैया, ये भी पांच नंबर का। छठा क्वेश्चन, क्वेश्चन जो होगा, पंच लाइट कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए, अथवा कह देगा बहादुर कहानी की कथा वस्तु का पूरा सार। अब एक चीज और देखना, इसमें भी शब्द सीमा याद रखना। तो ये सब ऐसे टॉपिक हैं तो अस्सी अस्सी शब्दों में होंगे, ये अथवा करके दिया है। तो चाहे आप पंचलाइट कहानी का उद्देश्य, कहानी का सारांश तो बता ही दिया है, उद्देश्य भी बता देंगे, हालांकि प्रीवियस ईयर में बताया है बट अब की बार नहीं बताया है, बता देंगे, ठीक है। तो अगला सातवां देखते हैं, तो सातवें में क्वेश्चन क्या होगा, तो सातवां आपका खंड काव्य होगा, स्वपठित खंड काव्य, यानी आपके जिले में जो कुछ चलता है, जैसे भाई यहाँ पे बहुत सारे खंड काव्य हैं, तो किसी एक वाले मतलब एक खंड के प्रश्न का उत्तर देना है। इसमें भी अधिकतम शब्द सीमा क्या बोलेगा बच्चों, अस्सी शब्द, ठीक। जैसे बहुत सारे यहाँ पे खंड काव्य दिए गए हैं, तो भाई आपके जिले में जो चलता है, जैसे कहीं कहीं पर त्यागपथी चलता है, तो इन दोनों में भाई कह रहा आपको कोई एक करना है, ठीक है। अब उसके बाद जैसे कहीं पर क्या है, मुक्ति यज्ञ चलता है, ठीक, कहीं कहीं पर मुक्ति यज्ञ खंड काव्य चलता है, तो कहीं आलोक वृत्त, जैसे हमारे यहाँ बोले तो प्रयागराज में खंड काव्य आलोक वृत्त, मतलब ये आलोक वृत्त खंड काव्य चलता है, ठीक। तो इनमें किसी एक का क्या करना है, आपको उत्तर दे देना है, दोनों का नहीं कि इसको इसको कोई एक, ठीक है। अब कहीं पर श्रवण कुमार चलता है तो कहीं सत्य की जीत चलता है, तो ये चीज याद रखना। ये आपके क्या है कि भाई आप जहां से रिलेटेड हैं, मतलब जहां से सम, आप हैं तो वहां पर क्या चलता है ये आप खुद जानते होंगे, ठीक। अब खंड खा स्टार्ट हो जाएगा, खंड का पूरा का पूरा टेक्स्ट बुक से होगा। खंड खा जो आपका इसमें ज्यादा से ज्यादा व्याकरण वाले प्रश्न होंगे बच्चों। जैसे आठवें का का, देखिए हमने खंड का और खा अलग अलग बताया भी है, इतना तो आपको भी पता चल गया होगा, ठीक है। जैसे यहां पर क्या है, खंड का में पहला ही देगा बच्चों, एक संस्कृत का देगा आपको क्या, गद्यांश, सात नंबरों का होगा बच्चों। कहेगा एक किसी एक का, इसमें भी दो होगा, देखिए अथवा करके दो दिया है, एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद। तो यह संदर्भ कैसे लिखेंगे कि प्रस्तुत संस्कृत जो गद्यांश है हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत दिग्दर्शिका के इस पाठ से अवतरित है। बस ये चीज लिख देना है। जिसे एक दिया है कि संस्कृत, देखिए संस्कृतस्य साहित्यम सरसम व्याकरण सुनिश्चितम, कि संस्कृत का साहित्य अत्यंत सरस है और इसका व्याकरण भी सुनिश्चित है। आगे कह रहा तस्य गद्य पद्य चा लालित्यम, इसके गद्य और पद्य में लालित्य का भाव, भावबोध यानी भावबोध की क्षमता, अद्वितीयम श्रुति माधुर्यम यानी अद्भुत सुनने की जो क्षमता है या मतलब सुनने का जो गुण है वो क्या है, विद्यमान है। फिर कह रहा किम बहुना, अधिक क्या बोले हम, चिर निर्माणार्थ यादृशी सत्प्रेरणाम, कह रहा संस्कृत वांग्मयम ददाति न तादृशी किंचित किंचित मतलब किंचित दन्यत। देखिए कह रहा है कि किम बहुना, अधिक क्या बोलें, अधिक क्या बोलें, कह रहा चरित्र के निर्माण की जैसी सत्प्रेरणा संस्कृत का साहित्य देता है वैसी कोई और नहीं देता। फिर आगे कह रहा है कि मूलभूता नाम यानी मूलभूत मानवीय गुणा नाम मानवीय गुणों, मूलभूत मानवीय गुणों की यादृशी सत्प्रेरणा यानी जैसी सत्प्रेरणा संस्कृत साहित्य वर्ते यानी संस्कृत का साहित्य मतलब संस्कृत के साहित्य से मिलती है। फिर आगे कह रहा है ना, नान्यत तादृशी ऐसी कहीं और पर नहीं मिलती है। तो आप देख रहे हैं कितना आसान है। ऐसे लिखेंगे रसगुल्लों सात नंबर आपके जेब में। अथवा में मान लेते हैं ऊपर नहीं पता, लिख दीजिए कि महा जो महामना मालवीय है एक विद्वान वक्ता, धार्मिक नेता और कुशल पत्रकार थे। इसको देखिए करवाया भी था जब खंड खा बता रहे थे, ठीक है। तो ये इस टाइप का होगा। अब उसके बाद अब आप आ जाएंगे आठवें के खा में, आठवें के खा में आ जाएंगे भैया। तो खा में क्या होगा बच्चों, खा में जैसे भाई आपका जैसे हिंदी मतलब आपका बुक वाले में गद्य पद्य हो गया, इसी तरह संस्कृत में भी होगा ना। एक तो गद्यांश आएगा, दूसरा आपका श्लोक आएगा। तो किसी कह रहा निम्नलिखित में से किसी एक श्लोक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है, और यह भी बच्चों पूरे पांच नंबर में होगा। जैसे भाई दो दिए हैं अथवा करके, चाहे आप ऊपर वाला कर लीजिए चाहे नीचे। जैसे दिया है कि जल बिंदु निपातेन क्रमशः पूर्यते घटा सा हेयु मतलब हेतु सर्व विद्यानाम धर्मस्य च धनस्य च। कह रहा है कि जल बिंदु निपातेन क्रमशः पूर्यते घटा, कि जिस तरह से बूंद बूंद गिरने से, यानी जिस तरह जल की बूंदे बूंदे मतलब जल की, की क्या है, बूंद बूंद गिरने से घड़ा भर जाता है, ठीक उसी प्रकार, ठीक यानी यही कारण कह रहा है सभी प्रकार की विद्याओं, धर्म और धन के का होता है। कहने का अर्थ यह है कि जिस तरह से बूंद बूंद से घड़ा भरता है, उसी तरह से क्या होता है कि ये जो विद्या होती है, धर्म होता है और धन, इसका भी संचय सेम उसी तरह से होता है, है ना। एक दिन में कोई भी करोड़पति नहीं बन जाएगा, रातों रात कोई अंबानी नहीं बन जाएगा, सफलता वक्त मांगती है, इतना याद रखना। मूवी देखा होगा भाई आपने प्रेमम, जब वो हीरो क्या होता है डिप्रेशन में चला जाता है तो बाप बोलता है कि ये फोन में ऑर्डर किया हुआ पिज्जा नहीं जो आधे घंटे में डिलीवर हो जाएगा। सफलता वक्त मांगती है बेटा, याद रखना, है ना। ये चीज़ बोला गया था उसमें। तो वही चीज़ है भाई कि कह रहा है कि जिस तरह से छोटी यानी छोटी छोटी बूंदें गिर गिर करके घड़े को भर देती हैं, बस उसी तरह थोड़ा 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 करके क्या होगा भाई, विद्या, धर्म और धन का भी संचय होता है।
ठीक है ना। अथवा में देखिए क्या बोल रहा है कि ना मे रोचते भद्रम वा उलूकस्य अभिषेक वचनम, कह रहा अक्रुद्धस्य मुखम पश्य कथम क्रुद्धो भविष्यति। इसमें देखिए ये आपका उलूक जातम वाले से है भैया, जब मतलब सभी पक्षीगण इकट्ठा होते हैं और वहां पर बात आती है कि किसको राजा बनाया जाए, तो सब अपना विचार विमर्श रखते हैं। तो जब उल्लू की बात आती है तो उसमें से पक्षीगण बोलते हैं कि ना मे रोचते भद्रम व उलूकस्य अभिषेक चनम, मतलब उन्होंने मतलब कहा कि मुझे मतलब उल्लू का राजा घोषित करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, मुझे उल्लू का राजा बनाना ये हमको बिल्कुल पसंद नहीं है। अक्रुद्धस्य मुखम पश्य, यानी बिना क्रोध के ही इसका जब मुख ऐसा है, है ना, उल्लू ऐसे लगता रहता है, इसे मालूम पड़ता है कि हमेशा गुस्से में है ना, वो प्यार से भी देखेगा तो गुस्से में ही समझ में आएगा। तो वही कहा गया कि भाई बिना क्रोध के ही इसका मुख इस तरह से है, सोचो कि भैया कह रहा है कि कथम क्रुद्धो भविष्यति, अगर ये क्रोधित हो गया तब इसका मुंह कैसे दिखाई पड़ेगा, तब तो भाई जिधर देख लेगा तो उधर तो स्वाहा, है ना। तो वो चीज तो आप कोई एक कर देंगे, ठीक है ना, इस तरह से। अब चलिए आ जाते हैं जो नौवां क्वेश्चन होगा भैया। नौवां क्वेश्चन कौन सा होगा रसगुल्लों, तो नौवां क्वेश्चन आपका होगा आ, क्या कहते हैं, जो लोकोक्तियां और मुहावरे वगैरह होते हैं कि निम्नलिखित लोकोक्तियां और मुहावरों में से किसी एक का अर्थ लिखकर वाक्य प्रयोग करना है। दो, ये सब फ्री वाले, एकदम फ्री वाले नंबर होते हैं, फटाफट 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 करते चले जाओ, है ना, जैसे खटाखट खटाखट खटाखट, तो सेम वही होगा। तो देखिएगा इसमें पहला है कि का वर्षा जब कृषि सुखाने, तो आप इसका अर्थ लिखिए, मेन चीज इसमें अर्थ होता है। अर्थ इसका क्या हो जाएगा भैया कि समय, अर्थ होगा कि समय बीत जाने पर पर वस्तु का कोई मोल नहीं, कोई मोल नहीं। बिल्कुल सही बात है भैया कि अगर समय बीत गई, कहते हैं ना अगर होली ही हो गई अभी का हम क्या करेंगे, रंगोली में काम आएगा, <laughs> ये मत कहिएगा, ठीक है। लेकिन भाई बात तो अलग है ना, पता चले दिवाली चला गया पटाखे आप छुड़ा रहे हो, नहीं। तो का वर्षा जब किसी कृषि सुखाने, मतलब ऐसी बारिश का फायदा ही क्या जब खेती ही सूख जाए। तो वही चीज कह रहा है कि का वर्षा यानी समय बीत जाने पर वस्तु का कोई मोल नहीं होता, तो आप बना सकते हो कुछ, ठीक है, इस तरह से। चलिए अगला है, मतलब अर्थ और इसका वाक्य प्रयोग भी करना होगा, याद रखना। जैसे आप लिखेंगे कि मैंने महेश से एक रुपए मांगा, मतलब मैंने महेश से एक हजार रुपए माना मांगा फॉर्म फॉर्म ऑनलाइन करवाने के लिए, लेकिन समय बीत गई तब उसने पैसा दिया, तो क्या मतलब उस पैसे का क्या मतलब, अचार डालेंगे, तो ऐसा। अगला है अधगल, मतलब अधजल गगरी छलकत जाए, इसका अर्थ क्या होगा प्यारे बच्चों, ऊपरी दिखावा, ऊपरी दिखावा, ठीक। यानी कहने को तो जो गगरिया है वो आधी भरी है, लेकिन ऊपर छलक रही है ताकि लोगों को पते कि पता चले कि भैया गगरी भरी हुई है। ये ऊपरी दिखावा मतलब शो ऑफ कर देना बहुत ज्यादा है ना, दिखावे के लिए ये कर दो वो कर दो, ऐसा कुछ, ठीक है। अगला है कि भाई आग बबूले हो जाना, तो आप इसका अर्थ लिख ही सकते हो ना भैया, गुस्सा हो जाना, है ना, गुस्सा हो जाना, तो आप कुछ भी बना सकते हो भाई।
कि जब मैंने अपने दोस्त को ऐसा घिनौना काम करता हुआ देखा, मैं तो आग बबूले हो गया। ठीक है, <laughs> ऐसा। अगला, आसमान टूट पड़ना, मुसीबत, भारी मुसीबत आ जाना। ठीक है, लिख देंगे क्या कि भारी मुसीबत आ जाना। ठीक, भारी मुसीबत आ जाना। कहते नहीं अरे यार तुम तो ऐसा कर रहे, कह रहे हो कि जैसे आसमान टूट पड़ा हो, जैसे बहुत बड़ी मुश्किल तुम्हारे सर पे आ गई हो। तो इस तरह से तो आपको भाई हमने तो यहाँ पे चारों के बता दिया, बट आपको रसगुल्लों एक ही को करना है, इसलिए आसान होता है भैया, याद रखना आपको एक को करना है। अब ये जो दसवां होगा, पहले इसके स्थान पर पूछता था विभक्ति वचन वाला, संधि विच्छेद ये पूछता था, बट अब क्या है कि आपका जो दस नंबर वाला ये टॉप, मतलब दस नंबर पे जो क्वेश्चन होगा ये पांच नंबर वाला क्वेश्चन होगा, और इतना ज्यादा आसान होता है भैया कि पूछो ही ना। एक अपठित गद्यांश देखो दिया रहेगा, एक अपठित गद्यांश कहेगा और इससे आधारित निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर देना है। जैसे देखिए समझिए, आप ऐसे आप चुटकियों में उत्तर दोगे। दिया है कि आज से कई वर्ष पहले गुरुदेव के मन में आया कि वह शांति निकेतन को छोड़कर कहीं अन्यत्र चले जाएं। स्वास्थ्य बहुत अच्छा नहीं था शायद इसलिए, या पता नहीं क्यों कह रहा है कि तय मतलब पाया कि वे श्री निकेतन के पुराने मंजिले मकान में रहें। शायद मौज में आकर यह निर्णय लिया हो। वे सबसे ऊपर के तल्ले में रहने लगे। उन दिनों ऊपर तक पहुंचने के लिए लोहे की चक्करदार सीढ़ियां थी और वृद्ध और कह रहा क्षीण वपु रविंद्रनाथ के लिए उस पर चढ़ सकना बहुत असंभव था। फिर भी बड़ी कठिनाई से उन्हें ले जाया जा सका। अब देखिए क्या बोल रहा है, पहले समझिएगा। अब क्वेश्चन देखिए, तीन ही क्वेश्चन आएगा बच्चों। एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, दूसरा दो, दूसरा दो, मतलब तीसरा दो, तो इस तरह से पांच नंबर का बन जाएगा। बोल रहा है कि गुरुदेव शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ है, तो आप आइएगा, ऊपर कहीं नहीं लिखा लेकिन लास्ट में आकर के उगल दिया कि रविंद्रनाथ। तो भैया गुरुदेव किसके लिए प्रयोग हुआ है, तो आप लिख देंगे गुरुदेव शब्द रविंद्रनाथ के लिए प्रयोग हुआ है, बस खत्म बात, मिल गया ना एक नंबर। अब उसके बाद जैसे आगे देखते हैं, आगे कह रहा है कि गुरुदेव ने शांति निकेतन छोड़कर कहीं और रहने का मन क्यों बनाया। तो देखिए ऊपर ही लिखा है, साफ साफ लिखा है भैया कि शायद मौज में आकर यह निर्णय ले लिया हो, ठीक है, या फिर उनको भैया क्या करना है, वहां पर रहना था ऊपर वाले तल्ले में, तो आप लिख सकते हो ना ऐसे फटाक से, ठीक है। तो ये चीज आगे देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि उनके समीप तक पहुंचने में क्या कठिनाई होती थी भैया। तो देखिएगा बच्चों, उनके ऊपर तक पहुंचने में क्या कठिनाई होती थी। उन दिनों ऊपर तक पहुंचने के लिए लोहे की सीढ़ी, मतलब चक्करदार सीढ़ियां थी और वहां पर क्या है, मतलब ये बस ये ऐसा लिख देंगे कि चक्करदार सीढ़ियां थी जिससे ऊपर चढ़ने में बहुत ही दिक्कत होती थी, बस हो गया काम खत्म। तो अब ये आपका हो जाएगा। अब आएंगे आप ग्यारह नंबर में, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, यहां पर समझिएगा ग्यारह में का खा गा करके रहेगा। कह रहा निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करके लिखिए और भैया मिल जाएंगे आपको पूरे पूरे दो नंबर। देखिए बच्चों, कह रहा अंब और अंबु दोनों का अर्थ क्या है। देखिए भैया एक चीज ध्यान देना बच्चों, अंब का मतलब होता है माता, अम्मा, ठीक है ना, अम्मा जिसको हम बोलते हैं ना प्यार से अम्मा कहते हैं, ठीक है, माता कहते हैं। और दूसरा है अंबु, अंबु का मतलब होता है पानी। तो ऐसा कौन सा है, आम और बादल, माता और पानी, तो आगे जाने की जरूरत ही ना है, माता और पानी हो गया भैया, ठीक है ना। आगे देखते हैं, कह रहा कि भवन और भुवन, भवन और भुवन, देखिए ये सब फ्री वाले होते हैं, आप करते चलो, क्योंकि अगर पता है तो करेंगे, नहीं तो छूट भी जाएगा। जैसे भवन और भुवन, तो भवन का मतलब क्या होता है भाई, भवन यानी घर, मकान, भुवन यानी संपूर्ण संसार, यानी संसार की बात कर रहा है। तो भवन का मतलब घर, भुवन का मतलब संसार। घर और संसार कहाँ गया, तो ये पहला ही है, ठीक है, घर और संसार। तो एक एक नंबर करके दो नंबर मिल गए। अब अगला देखते हैं, इसमें क्या है कि खा वाले में करें निम्नलिखित शब्दों से किस शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखना है बच्चों, ठीक है, ये भी मिल जाएगा भैया, पूरे के पूरे देख सकते हैं वहां कितने नंबरों में, दो नंबरों में, ठीक है। देखिए कह रहा है कि वारिद, ठीक, वारिद बोल रहा है, तो वारिद का मतलब देखिए बादल भी होता है एक, और दूसरा क्या होता है भैया आपका मतलब पार्टनर होता है, यानी साथी भी होता है, ठीक। किसी एक के दो लिखना है तो यहां पर हमने लिख दिया। अगला है द्विज, द्विज का मतलब क्या होता है, तो द्विज का मतलब चंद्रमा होता है, ठीक, चंद्रमा होता है, और एक ब्राह्मण भी होता है भैया, ठीक है। और यहां पे मित्र है, मित्र का मतलब भाई सखा हो गया, ठीक, मित्र का मतलब सखा हो गया, दोस्त हो गया, आप कुछ भी बोलते हैं वो चीज, ठीक। तो ऐसे हो जाएगा ना, किसी एक का लिखना है, किसी एक के दो अर्थ लिखना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं बच्चों, आगे देखिएगा भाई, कह रहा है कि निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द का चयन कीजिए। तो निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द का चयन करना है। कह रहा है जिसका कहीं अंत ना हो, तो बाबू बाबू साहब जिसका कोई अंत ही ना हो हम क्या बोलेंगे बच्चों, तो हम कहेंगे भैया अनंत। मिल गया ना, तो ये है। तो देख रहे हैं कितना आसान है, फालतू का इनके पीछे इतना टाइम वेस्ट करने से कोई मतलब है नहीं। ये क्वेश्चन तो एकदम हलवा है। कम बोलने वाले को क्या कहते हैं, अमित भाषी, बहुभाषी, मितभाषी, मृदुभाषी। तो भाई मृदुभाषी वो होता है जो मीठा बोलता है, ठीक है, बहुभाषी जो बहुत कुछ बोलता है, ठीक है। तो मितभाषी होगा, कम बोलने वाला मितभाषी।
ठीक है, तो हो गया इस तरह से। अब देखिए इसका आपका आएगा शुद्धिकरण वाला भी, कहेगा निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए और यहां से मिल जाएंगे आपको पूरे के पूरे दो नंबर। ठीक है, कह रहा पुत्री पराया धन होता है, तो भैया होता नहीं है, होती है। ठीक, पुत्री के लिए ये होती शब्द जुड़ा है, ठीक है ना, पराया धन होती है। आज आज मेरा बड़ा भाई आ गया, ठीक है, तो आज मेरा बड़ा नहीं मेरे बड़े भाई, ठीक है ना, आ गए, तो यहाँ पे सम्मान की बात होगी ना, ऐसे आप थोड़ी ना रिस्पेक्ट। तुम मेरे को पुस्तक दे दो तो तुम मुझे पुस्तक दे दो, ठीक है ना, तुम मुझे पुस्तक दे दो, सीधी बात है भाई। अगला है कि मैं इस लड़के को पढ़ाया हूं, तो मैंने इस लड़के को पढ़ाया है, तो ऐसे ऐसे, तो ये सब शुद्धिकरण तो आसान होते हैं ना, ठीक है। चलिए अब उसके बाद क्वेश्चन नंबर जो बारह होगा, बारह के अंतर्गत का खा गा जो होगा रस छंद अलंकार वाला, जिसे करुण अथवा शांत रस की बात बता रहा है, ठीक है, तो इसको पूरा उदाहरण सहित लिखना है। श्लेष अलंकार अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार, तो फायदा ये होता है कि भैया अथवा शब्द जुड़ा है, चाहे आप ये कर लो, चाहे ये इसमें, चाहे ये कर लो, चाहे ये कर लो। अगला है चौपाई अथवा दोहा, तो भैया चाहे चौपाई कर लो चाहे दोहा छंद को उदाहरण सहित समझाना है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर तेरह में जो आएगा भैया, देखिए ये सब दो दो नंबर वाले होंगे, रस छंद अलंकार छह नंबर का। और क्वेश्चन नंबर जब जो तेरह होगा, तेरह में क्या होगा भैया, तो इसमें पत्र लेखन, तो कह रहा है छात्रावास की जीवन शैली विषय पर अपने मित्र को एक पत्र लिखना है, अथवा में क्या कहेगा, विद्यालय में खेल कूद की सामग्री की ओर ध्यान दिलाते हुए प्रधान आचार्य को एक पत्र लिख देना है। तो ये तो अपने से बना कर लिख सकते हो, कोई भी लिख सकता है ना, लेकिन इतना जरूर याद रखना कि भाई ये छह नंबर वाला टॉपिक है। देखिए सात सेट थे, इसी में एक ऐसा आया है जो इस टाइप का पत्र आया है, नहीं तो सब इतने ज्यादा आसान सेट थे कि सब में देगा कौन। एक तो लिपिक पद हेतु पत्र कहेगा प्रधानाचार्य के लिए, या फिर दूसरा कहता है बच्चों सफाई, यानी मोहल्ले की सफाई वफाई के लिए, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह जो लास्ट होगा पूरे नौ नंबर का पूछा जाएगा। अब इसमें समझिएगा भाई, जिसे देगा चार से पांच टॉपिक देगा, इसीलिए तो आसान होता है क्योंकि चार से पांच टॉपिक देगा, कोई, कोई एक पर लिखना है। जैसे भारत में कृषि क्रांति देख सकते हैं। अगला है कि भारतीय लोकतंत्र का भविष्य क्या होगा, ठीक, या फिर विज्ञान वरदान अथवा अभिशाप आप लिख सकते हैं। अगला कि विद्यार्थी जीवन में अनुशासन क्या क्या महत्व होता है, या फिर मेरा प्रिय साहित्यकार जिसको मेरा प्रिय कवि या लेखक कहा जाता है। तो ये टॉपिक आपसे, मतलब आपके कुछ पाँच से छह टॉपिक रहेंगे और आपको किसी एक टॉपिक पर क्या करना होगा, निबंध लिखना होगा। मिलते हैं किसी और ऐसे शानदार वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आई हो तो प्यार से एक लाइक जरूर कर देना और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Love you, bye bye, take care.